दोस्तों, क्या हो अगर आप पार्टी कर रहे हो और अचानक आपके सारे दोस्त को रेत निकल जाए तो कुछ ऐसा ही होता है आज की कहानी में। ये सारे लोग एक प्राइवेट बीच पर पार्टी एंजॉय कर रहे थे। सभी लोग काफी मजे में और नशे में थे। तभी हमें मिच नाम का एक लड़का दिखाया जाता है जो सबके फोन को एक बैग में जमा करवाता है ताकि कोई भी वीडियोस और फोटोज ना क्लिक कर सके, सभी पार्टी को एंजॉय करे। अब हम देखते हैं दो लोग एक बड़ा सा अंडा उठा लाते हैं और उसे बॉनफायर के पास रख देते हैं और पूरी तरह पार्टी को एंजॉय करते हैं। सुबह होती है और पूरा बीच खाली होता है। हमें कैली और मिच दिखाए जाते हैं जो रात एक दूसरे के साथ ही सो गए थे। कैली उठती है और बाहर जा देखती है, वहाँ कोई नहीं है, सिर्फ चार पांच लोग हैं। उसे लगता है सब अपने अपने घर चले गए। कैली थोड़ा आगे जाती है जहाँ उसे एक बर्ड नजर आता है जो देखते ही देखते रेत में समा जाता है। कैली को कुछ शक होता है, वो भागती हुई अपने दोस्तों के पास जाती है कि कोई रेत को नहीं छुएगा, लेकिन उनमें से एक लड़की मार्शा रेत में पैर डाल चुकी थी। पहले सभी को लगता है वो मजाक कर रही है, लेकिन वो सच में फंस चुकी थी। अब सभी लोग सीरियस हो जाते हैं। मार्शा धीरे धीरे रेत में समा रही थी। उसे ऐसा देख वेंस से रहा नहीं जाता और वो उसकी तरफ कूदता है। दो कदम चल वेंस भी उस रेत में फंस जाता है और गिर पड़ता है। मिच और जोना उसे बचाने के लिए आगे जाते हैं, लेकिन बाकी सब उन्हें रोक लेते हैं और देखते ही देखते वेंस पूरी तरह जख्मी हो जाता है। उसकी बॉडी को कोई चीज नीचे से नोच रही थी। वेंस दर्द से पागलों की तरह चिल्ला रहा था और कुछ ही देर बाद हम देखते हैं वेंस रेत में समा जाता है। रोनी उसे देख बहुत रोती है। अब वो सभी आपस में बहुत बहस करते हैं। कोई कहता है रेत में मॉन्स्टर है तो कोई कहता है रेत दलदल है। ये सभी आपस में काफी चिल्लाते हैं। जेसिका चिल्लाते हुए अपना फोन मांगती है। जोना कहता है फोन रात में मिच ने जमा कर लिया था। अब मिच बताता है सभी फोन कार के बैक साइड में रखे हुए हैं। इस बात से सभी बहुत गुस्सा करते हैं। तभी मिच कहता है दोस्तों जो हुआ वो हुआ, हम सभी ठीक हैं। वो जोना को कार स्टार्ट करने को कहता है, लेकिन कार स्टार्ट नहीं होती क्योंकि रात में वो सभी लाइट जला के सो गए थे, जिससे कार की बैटरी खत्म हो गई थी। इस बात से सभी बहुत हताश होते हैं। अब हम देखते हैं कैली जो रेत के पास जा बैठ जाती है, उसे देख सब चिल्लाते हैं। मिच उसके पास जाता है। कैली उसे दिखाती है रेत से कुछ बाहर आ रहा है। ये देख वो काफी हैरान था। अब उन्हें कंफर्म हो गया था कि रेत के अंदर कुछ न कुछ है जो उन्हें शिकार बना रहा है। वो ये सब देख ही रहे थे तभी गिलबर्ट नाम का एक दोस्त उनका उठ जाता है। वो काफी तेज चिल्लाता है। वो उसे शांत करने की कोशिश करते हैं। गिलबर्ट उनकी बातों का यकीन नहीं करता। वो लोग गिलबर्ट को पूरी कहानी बताते हैं, लेकिन गिलबर्ट एक बैरल में फंसा हुआ था जिससे उसे काफी तकलीफ हो रही थी, इसलिए वो वहां से निकलना चाहता था। उनके कहने पे गिलबर्ट शांत हो जाता है। वो सभी गिलबर्ट से कहते हैं थोड़ी देर इंतजार करो, कोई ना कोई हमें बचाने जरूर आएगा। अब सभी लोग काफी परेशान थे और मदद का इंतजार करते हैं। धीरे धीरे अब सूरज भी तेज होता जा रहा था। कैली अंदर जाती है और कुछ ढूंढती है। उसे एक माचिस मिलती है। वो बिना बताए किसी को उसे रख लेती है। अब कैली बाहर आती है और सभी से पूछती है कल रात क्या हुआ था। सब रेत पर थे और बिल्कुल ठीक थे, लेकिन अचानक सुबह सब गायब हो गए। तभी उन्हें रियलाइज होता है जो जो लोग रेत से दूर थे वो सभी जिंदा थे, यानी कि बाकी लोग मारे गए। उन्हें बहुत दुख होता है। तभी कैली की नजर एक अजीब सी चीज पर जाती है। ये वही एग था जो गिलबर्ट रात में लाया था। वो एग अब टूट चुका था, यानी कि उसके अंदर का मॉन्स्टर इस रेत के अंदर समा चुका है और इन लोगों को धीरे धीरे शिकार बना रहा है।
अब कैली कहती है, अगर ये मॉन्स्टर है तो इसका ज़रूर न ज़रूर कोई साइज़ होगा। वो जल्दी से अंदर जाती है और कुछ खाने की चीज़ लाती है। अब यहाँ पे कैली उस खाने की चीज़ को दूर दूर तक फेंकती है। अब यहाँ इन्हें पता लगता है कि जहाँ जहाँ मॉन्स्टर है वहाँ वहाँ वो उस खाने की चीज़ को निगल रहा है। अब कैली एक टुकड़ा पिकनिक बेंच के पास फेंकती है, जहाँ वो मॉन्स्टर उसे नहीं खाता। अब जोना कहता है, मैं वहाँ जाऊँगा, शायद कुछ मदद के लिए मिल जाए। सभी उसे रोकते हैं, लेकिन जोना दो सर्फर बोर्ड लाता है और उनकी मदद से आगे बढ़ता है। वो बेंच के पास पहुँच ही जाता है, लेकिन अचानक वो चीज़ जो रेत में छुपी थी, उसका बोर्ड खिसकाने लगती है और जोना के लिए वहाँ पहुँचना मुश्किल हो जाता है। तभी अचानक कुछ रेत से निकलता है और जोना के पेट पर खरोच मारता है, जिससे जोना के पेट पर जख्म बन जाता है और धीरे धीरे बोर्ड पीछे की तरफ़ खिसक रहा था, जिसकी वजह से जोना थोड़ी हिम्मत करके उस बेंच के ऊपर पहुँच जाता है। उसे काफ़ी तकलीफ़ होती है क्योंकि उसके पेट पे काफ़ी गहरा जख्म बन चुका था। वो दर्द से चिल्लाता है और वहीं लेट जाता है। वो सभी उसे ज़ोर ज़ोर से बुलाते हैं। जोना वो हिम्मत करके उठता है और वहाँ रखा एक बैग चेक करता है। उसे एक केला मिलता है जो नीचे गिर जाता है। वो उसे झट से उठा लेता है। तभी वो नोटिस करता है वो रेत में छुपा मॉन्स्टर आग के पास नहीं जा रहा है। ये देख वो उस राख पर कूद जाता है और इन्हें पता चलता है वो क्रिएचर आग से डरता है। तभी जोना नोटिस करता है उसका जख्म और बढ़ गया है, उसमें पस जम गई है। उसे देख सभी लोग काफ़ी परेशान होते हैं। कैली उसे टेबल पर लौटने के लिए कहती है। अब जोना दर्द से तड़प रहा था, लेकिन वो फिर भी सबको खाने पीने का सामान देता है। पानी और ड्रिंक्स पीकर सबको बहुत सुकून मिलता है। जोना दर्द से तड़प रहा था, उसका पेट फट रहा था। वो वहीं बेंच पर लेट जाता है। अब वो देखते हैं मॉन्स्टर उनकी कार के टायर को भी खाने लगा था। धीरे धीरे उनके कार के टायर भी पंचर हो रहे थे। अब उनके पास समय नहीं था। कैली कहती है, हमें कुछ करना होगा। रोनी तभी सीट हटाने की कोशिश करती है ताकि वो कार की बैक साइड को ओपन कर सके और सभी फ़ोन को निकाल सके। वो ट्राई करती है। रोनी टावल की मदद से पीछे जाती है और कार ओपन करने की कोशिश करती है। दो तीन बार ट्राई करने पे वो नहीं खोल पाती। कैली एक लाइफ सेवर स्टिक लाती है। रोनी उसे पकड़ कार की बैक साइड को खोलती है। तभी उसका पैर फिसल जाता है और वो जल्दी से ऊपर आती है, जिसकी वजह से उसका हाथ बैक साइड डोर में फंस जाता है। वो दर्द से चीख उठती है। तभी उन्हें एक लाइफ गार्ड की कार नज़र आती है। वो वहाँ पेट्रोलिंग पर थी। उनमें एक पुलिस वाला था। वो उन्हें चिल्लाता देख उनकी तरफ़ आता है। इस हालत में उन्हें देख वो ऑब्जेक्शन लगाता है, अगर तुम लोगों ने किसी तरह का नशा किया है तो मैं तुम सबको जेल में डाल दूँगा। वो सभी उसे चिल्ला चिल्ला कर मदद मांगते हैं। वो पुलिस वाला इनकी बताई बातों का यकीन नहीं करता। अभी तक वो रेत पर इसलिए चल पा रहा था क्योंकि उसने काफ़ी हैवी जूते पहने हुए थे। अब वो कैली और मिच के पास जाता है और उन्हें नीचे आने को कहता है। वो दोनों मना करते हैं, लेकिन वो उन्हें फोर्स करता है और चिली स्प्रे निकालता है। तभी उसकी चाबी नीचे गिर जाती है। वो उसे जैसे ही उठाने जाता है, कैली उसे मना कर दिया और तभी वो मॉन्स्टर उसका हाथ पकड़ लेता है और देखते ही देखते उसका हाथ खा जाता है। कैली उसे चिली स्प्रे यूज़ करने को कहती है, लेकिन तब तक उसका हाथ खत्म हो चुका था और वो क्रिएचर उस पुलिस वाले को ज़मीन में निगल लेता है। या कैली उसका चिली स्प्रे उठा लेती है। अब वो सभी समझ नहीं पा रहे थे कि क्या करें। तभी मिच कहता है, मैं बहुत तेज हूँ, मैं फटाक से पुलिस की कार तक पहुँच सकता हूँ। उसकी बात सुन गिलबर्ट बहुत खुश होता है। अब मिच जेसिका से टावल माँगता है और टावल कैच करते वक्त उसका बैलेंस बिगड़ जाता है और वो नीचे गिर जाता है। उसके बाद क्रिएचर उसे देखते ही देखते खींच लेता है और मिच यहाँ मारा जाता है। अब कैली देखती है, वो क्रिएचर उस लकड़ी के टुकड़े को आगे बढ़ाता है, जिसे जेसिका उठा लेती है। कैली लकड़ी का दूसरा हिस्सा भी उसे दे देती है। अब कैली हिम्मत कर कर उस कार की तरफ़ जंप करती है। वो कार पर जंप कर पहले जेसिका को मारती है, क्योंकि वो उसके बॉयफ्रेंड के साथ सोई थी। अब वो दोनों रोनी का हाथ निकालने की तैयारी करते हैं। कैली कहती है, मेरे तीन गिनते ही तुम हाथ खींच लेना। वो ऐसा ही करते हैं। गिलबर्ट की हालत काफ़ी खराब थी। अब जेसिका और कैली उन लकड़ी के टुकड़ों की मदद से एक रास्ता बनाते हैं ताकि वो जोना के पास जा सके। सबसे पहले जेसिका जाती है, जो वहाँ पहुँच जाती है। अब कैली जाती है, जो किसी तरह वहाँ पहुँचती है। रोनी लास्ट में जाती है क्योंकि उसका हाथ जख्मी था और वो नहीं चाहती उसकी वजह से कोई प्रॉब्लम हो। रोनी थोड़ी आगे जाती है और उसका बैलेंस बिगड़ जाता है और वो गिर जाती है। उससे पहले कैली वहाँ चिली स्प्रे छिड़क देती है। कुछ सेकंड उसे कुछ नहीं होता, लेकिन फिर मॉन्स्टर उसे अपनी तरफ संभाल लेता है और यहाँ रोनी की मौत हो जाती है। जेसिका यहाँ समझ जाती है कि उनके पास टाइम नहीं है। वो मिच के बताए आइडिया की तरह अपने पैरों को कवर करती है और काफी तेजी के साथ भागते हुए उस पुलिस की कार पे चढ़ जाती है। वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं गिलबर्ट के काफी ब्लड बह रहा था, जिसे वो क्रेचर टेस्ट करता है और समझ जाता है कि यहाँ जरूर कुछ ना कुछ शिकार के लिए है। और देखते ही देखते कुछ मिनट में गिलबर्ट को वो पूरी तरह निगल लेता है। गिलबर्ट दर्द से चिल्लाता है, लेकिन वो मॉन्स्टर अब काफी बड़ा हो चुका था, जो उसे उसी बैरल के अंदर ही खींच लेता है। तभी मॉन्स्टर उस पुलिस की कार के टायर को पकड़ के हिलाता है, जिसकी वजह से जेसिका गिर जाती है और उसके सर में चोट आती है। जेसिका यहाँ बेहोश हो जाती है। काफी समय बीत जाता है, रात होने को आई थी। कैली जेसिका को जोर जोर से चिल्ला के बुलाती है। जेसिका को थोड़ा बहुत होश आता है। वो उठती है और बिना समय गवाए कार में कुछ न कुछ मदद के लिए ढूंढना शुरू कर देती है। उसे वहाँ एक सेल्फ ओपनिंग राफ्ट मिलता है। जेसिका बिना देर किए उसे खोल देती है। वो दोनों काफी खुश होते हैं। अब राफ्ट बोट की मदद से वो सभी कार के अंदर जाने की कोशिश करते हैं। जोना दर्द से चिल्ला रहा था। तभी वो क्रेचर रेस से बाहर निकल आता है और कैली पर अटैक करता है। कैली बिना देर किए कार पे चढ़ जाती है और वहाँ कुछ काम का ढूंढती है। उसे दो पेट्रोल कैन मिलते हैं। वो जल्दी से बिना समय गवाए पेट्रोल को कार के चारों तरफ छिड़क देती है। अब कैली उसी माचिस का यूज करती है जो उसे शुरू में मिली थी। वो बिना देरी किए उस पेट्रोल में आग लगा देती है, जिससे वो क्रेचर जलने लग जाता है। कैली जल्दी से नीचे उतर कार के अंदर चली जाती है। वो क्रेचर कार को खोलने की काफी कोशिश करता है, लेकिन खोल नहीं पाता। वो लोग अपना डोर लॉक कर लेते हैं। अब वो दोनों काफी रिलैक्स थी। कैली देखती है जोना अब मर चुका है। वो दोनों बहुत रोती हैं और वहीं सो जाती हैं। अब हमें सुबह का सीन दिखाया जाता है। एक आदमी उनकी कार के पास आता है और उन्हें जगाता है। कैली और जेसिका ये देख बाहर आती है। वो कहती है क्रेचर जा चुका है। वो दोनों बिना उस आदमी से बात किए वहां से चली जाती हैं। अब हमें वही क्रेचर दिखाया जाता है जो काफी बड़ा हो चुका है और दूसरी जगह जा रहा है। इसी के साथ ये कहानी दोस्तों यहीं खत्म हो जाती है। Thanks for watching.